लो कान खोल के। एक दिन मैंने एक कहानी सुना दी, मैंने कहा इन काम चोरों ने, हरामखोरों ने देश का बहुत नुकसान किया। तो सुबह से शाम तक टीवी पर वही न्यूज ऐसे प्लस, बाबा ने कहा काम चोर हरामखोर। बाबा की जुबान फिसली। अरे मैंने कहा हमारी जुबान कहां फिसलती है, हमारी जुबान तो अपने मुंह में रहती है भैया, कहीं नहीं फिसल के जाती। सुनो, मैंने उदाहरण दिया था महाराज, अभी राजस्थान की बात हो रही थी, राजस्थान में की बात है, गर्मी का मौसम था, तो एक राहगीर चला गया, दूर तक गया, 20-25 किलोमीटर बाद में उसको प्यास लगी। प्यास लगी तो उसने पानी नहीं पिया, कुआं था उसमें जहर रस्सी बंधी हुई थी, बाल्टी थी, प-, पास में एक पेड़ था, उसके नीचे जाके बैठ गया। दूसरा है वो भी बैठ गया, तीसरा है वो भी बैठ गया, चौथा राहगीर आया। अब 20-25 किलोमीटर गर्मी में चले तो प्यास तो लगती। चौथा आया, उसने देखा प्यास बहुत जबरदस्त लगी थी, लेकिन कुआं था, बाल्टी थी, रस्सी बंधी हुई थी, उसने पानी खींचा और पिया। वो जो तड़प रहे थे तीनों, उनसे जाके पूछा भैया तुम क्यों तड़प रहे हो? बोले प्यास लगी। अरे बोले प्यास लगी तो पानी पी लो। बोले पानी कैसे पी ले? बोले क्यों नहीं पिया? पहले बोला मैं इस गांव का, बेलापुर की बात नहीं है, बोले मैं इस गांव का जो बहुत बड़ा रईस है ना शहर का, उसका बेटा हूं, मैं शहजादा हूं। क्या बोला? शहजादा। दूसरे से बोला भाई ये तो शहर के बहुत बड़े रईस का बेटा है, इसने वो पानी अपने हाथ से कभी पिया ही नहीं। ये जो बड़े लोग होते हैं ना, मेहनत करके काम जिंदगी में आगे नहीं बढ़ना चाहते, दूसरों की माल पर निगाह होती है। दूसरे से <laughs> दूसरे से पूछा भाई तूने क्यों नहीं पिया? अरे बोले ये तो शहर के बड़े रईस का बेटा है, मैं तो इस देश का जो राजा है उसका बेटा हूं, राजजादा। तीसरे से पूछा ये शहजादा ये राजजादा तू क्या? बोला मैं हूं हरामजादा। ये जब ये जब मेहनत नहीं करते ना, इन्होंने देश का भट्ठा बैठा दिया। जल जंगल जमीन पूरा हिंदुस्तान लूट लिया मित्रों। पिछले 67 सालों में इतनी लूट की है जितना मुगलों ने और अंग्रेजों ने मिलकर के 1000 सालों में जितनी लूट नहीं की उतनी, उससे ज्यादा लूट 67 सालों में 1000 लाख करोड़ रुपए लूटा है। वो सारा ब्याज सहित वापस देना है और इनको अपने असली ठिकानों तक पहुंचाना। ये मैं नहीं कह रहा, पूरी दुनिया की एजेंसियां कहती है 100 लाख करोड़ रुपए देश के बाहर जमा कर दिया। कौन कहता है भारत दरिद्र है? इस अमीर देश के, समृद्ध देश के, महान देश के हम गरीब नागरिक आखिर क्यों बन गए? कुछ लोगों ने इस देश को बेरहमी से लूटा है। ये देश हमारे लिए मात्र मिट्टी का टुकड़ा नहीं, ये भारत हमारी मां है। माता भूमि ही पुत्रो हम पृथिव्याः।
ये देश मात्र एक मिट्टी का टुकड़ा नहीं है, हमारी माँ है और माँ के जिस्म पर फफोले हैं, चारों तरफ से उसको जीर्ण क्षीण कर दिया है, उसका कत्ल कर दिया है, उसको चारों तरफ से नोच नोच के खा रहे हैं कुछ दरिंदे अपने जहरीले हाथों से। 100 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा बाहर, ये मैं नहीं कह रहा, global financial integrity, tax justice network, transparency international, world bank, IMF, world के सारे इकोनॉमिस्ट सब कह रहे हैं 100 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा। खुद अमेरिका कह रहा है, अब तो कहते हैं सवा सौ लाख करोड़ की राशि हो गई है। और ये दस ही प्रतिशत है ब्लैक मनी का, नब्बे प्रतिशत ही है। 900 लाख करोड़ पे इलीगल गोल्ड में, इलीगल लैंड में, माइनिंग में, पॉलिटिक्स में, ड्रग्स में, हेल्थ में, एजुकेशन में, काला बाजारी में काला धन लगा 1000 लाख करोड़। जोर से बोलो कितना है ये? 2014 में भी ये वापस लाना है, तुम्हें ही दिलाना है, हैं? इतना पैसा है ये, कितना है? हाँ 1000 करोड़ मत बोलियो, कितना? 1000 लाख। इसका सोना खरीदो ना तो पूरे भारत में मोटी चादर बिछा सकते हो। बहुत बड़ा, ये थोड़ा नहीं है। एक एक घोटाला कितना कितना करोड़ का करते हैं। हमने अपने बाप का तो हिसाब रखा नहीं, लेकिन देश का हिसाब रखा है पाई पाई का, और उसको वापस दिलाई। ये, ये, यही है काला धन का मुद्दा, छोटा नहीं है, ये बहुत बड़ा। हिंदुस्तान आज से कम से कम 10 गुना ज्यादा आगे होता है। मैं नहीं, भारत के सब अर्थशास्त्री कहते हैं मेरे भाई बहनों। इसको मैंने पूरा, पूरी स्टडी की उसके ऊपर। पहले मैंने महाराष्ट्र की तरह ही व्याकरण शास्त्र पढ़ा। अयुन रिल्ली के ओंग अयौ छाय व्रटलण यमंगणनम झबगड़ दस झबगड़ दस कपसर तक ससर हल वृद्धि राधा चैते गुण को गुण वृद्धि न धातु पार धातु के किंग जदी दिविटा हलो नंतर संयुग मुखनास का वचन नास का तुल्यास्य प्रतरम समडा जल इति दिवचन प्रग्रिम अत्समात शेन पाते का जरम को समझ में आया? <laughs> पहले, पहले हमने ये व्याकरण शास्त्र पढ़ा, उससे वेद शास्त्र में प्रवेश का अधिकार मिल जाता। फिर व्या-, व्याकरण शास्त्र के बाद फिर वेद शास्त्र, फिर ये दर्शन शास्त्र, सब AYURVEda शास्त्र आदि पढ़ा। जब अर्थशास्त्र मैंने पढ़ा और मैंने कहा सारा अनर्थ तो यहीं से हो रहा है महाराज, इतना ज्यादा महाराज। हम तो यहाँ गौशालाओं के लिए, वेद विद्यालयों के लिए लोगों से दान मांगते मांगते बुढ़े हो जाते हैं, बाल सफेद हो जाते हैं, तब भी जाकर के वही झोपड़ी में वेद पढ़ाने पड़ते हैं। अब हिंदुस्तान की वेद की पाठशालाएँ झोपड़ियों से लेकर के महलों तक पढ़ाई जाएँ, पूरी दुनिया में वेद की पाठशालाएँ हों, ऐसा देश हो। और वेद ही से आगे का रास्ता खुलेगा, और कोई रास्ता नहीं है। अब पूरी दुनिया में सारे वैज्ञानिक इस बात को कह रहे हैं कि ना इन्वेंशन ना रिसर्च अब वेदों से ही होगा, और कोई रास्ता ही नहीं है। वेद तो अपरिमित ज्ञान के भंडार हैं, और ये सत्य है कि वेद मात्र एक शास्त्र के एक के रूप में एक मात्र किताब, ये कोई कागज मात्र नहीं है। वेद तो वो ईश्वर का शाश्वत ज्ञान है और उसी में ही विश्व का कल्याण है।
वेदोखिल धर्म मूलम, और हमारा धर्म, हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता, उसका मूल वेद। और पूज्य महाराज श्री जो वेद की सेवा कर रहे हैं, वर्तमान में पूरे विश्व में जो वेद की सेवा पूज्य किशोर व्यास जी महाराज, गोविंद देवगिरी जी महाराज कर रहे हैं, एक बार इसके लिए भी उनका अभिनंदन है। आज भारत भारत है तो वेद की वजह से है। सृष्टि के आदिकाल से लेकर के और आज तक अपने पुरखों ने अपने को जो कुछ दिया है उसका मूल स्रोत वेद है। और पूरे वेद विद्यालयों, आज वेद के विद्वानों का सम्मान होता देख करके मुझे बहुत गौरव की अनुभूति हो रही। मुझे नहीं पता कि हिंदुस्तान में किसी वेद के विद्वान को पद्मश्री, पद्म विभूषण, कोई भारत रत्न मिला हो, लेकिन शायद वो भी दिन आएंगे हिंदुस्तान में जब वेद पढ़ने वाले को भारत रत्न दिया जाए। क्यों नहीं देना चाहिए? क्या नहीं, असली भारत रत्न तो ये बैठे, इनके लिए तालियां बजा दो, हमारे तो यही भारत रत्न है। मिले, अच्छे लोगों को मिले, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन भैया वेद इस भारत की आत्मा है और वहीं से हमारा धर्म, हमारी संस्कृति, मानवता आगे बढ़ेगी और उसी से मानव महामानव बनेगा। हर एक मानव में महामानव होने का सामर्थ्य है, यही सत्य है। एक एक व्यक्ति में अपरिमित ज्ञान, अपरिमित शक्ति, अपरिमित सामर्थ्य। और वेद तो हमारे भीतर है, एक बाहर का वेद, एक भीतर का वेद। वेद पढ़ोगे तो उसमें भी यही पढ़ोगे, यस्मिन ऋचः साम यजुंस यस्मिन प्रतिष्ठिता रथना भाविवारः यस्मिन चित्तम सर्वमोतम प्रजानम तन्मे मनः शिव संकल्पमस्तु। तुम्हारे भीतर वो, और उसी भीतर के ज्ञान को, उसी भीतर के प्रेम को, उसी भीतर की करुणा को, उसी भीतर के सामर्थ्य को जगाने के लिए संत हमारे जीवन में आते। पूज्य महाराज श्री की तो करुणा को जब मैं देखता हूं ना, इतना प्रेम उनका। मेरे से बोले वेलापुर आना है, मैंने पहले तो पूछा एक बार तो ये वेलापुर है कहाँ? <laughs> फिर जब मुझे बताया तो मैंने कहा महाराज जहां भी है हम खोज के पहुंच जाएंगे। अभी मैं कल अहमदाबाद में था, उससे पहले तो पूरे देश का भ्रमण करता हुआ आ रहा था। फिर आगे की, क्योंकि अब चारों ओर से देखो कुछ बोलते बाबा संघर्ष बड़ा खतरनाक हो, हो रहा है। मैंने कहा भाई वो ध्येय, वो लक्ष्य, वो सफलता, वो सिंहासन, वो क्या जिसको पाने में कोई पुरुषार्थ ना करना पड़े, चाहे कितनी ही भयंकर चुनौतियां हो, कितना ही भयंकर संकट हो, कितने ही भयंकर संघर्ष हो, लेकिन इस बार विजय सत्य की होगी, धर्म की होगी, न्याय की होगी, देश की होगी। मैं कल अहमदाबाद था, फिर आदरणीय मोदी साहब से दो ढाई घंटे का एक आगे की पूरी रणनीति को लेकर के विचार विमर्श हुआ और उसके बाद मैं चला, रात को मुंबई बारह बजे पहुंचा, तो अभी फिर इधर आना था, तो फिर हम चलते रहे, कोई बात नहीं, तीन चार घंटा सो लिए बहुत है, चार घंटे से ज्यादा हम सोते ही नहीं है एवरेज।
आप लोग भी इतना ही सोते हो ना? आप लोगों को भी चार घंटे से ज्यादा, पांच छह घंटे से ज्यादा नहीं सोना। हमारे पास में चौबीस घंटा होते हैं। टाइम मैनेजमेंट, लाइफ मैनेजमेंट ठीक से करना है ना। बहुत समय है आप लोगों के पास, और अपना तो कार्य करना ही है, अपना स्वधर्म तो निभाना ही है, अपना परिवार धर्म तो निभाना ही है, अपना पति धर्म, अपना पत्नी धर्म, अपना स्वधर्म, गृहस्थ धर्म, अपने जितने भी कर्तव्य हैं उनको धर्म की ही संज्ञा दी है हमारे यहाँ। इसलिए आम भाषा में बोल दिया जाता है कर्म ही धर्म है। स्वकर्मणा तम अभ्यर्च सिद्धिम विन्दति मानव।